हलो स्टुडेंट्स वेलकम इंविंग्स अकेडमी आज हम क्लास 10th Mathematics NCRT का न्यूस लेबर से स्टार्ट कर रहे हैं सबसे फर्स्ट नंबर पर हमारे पास चेप्टर वन है रियल नंबर तो इसके अंदर हम किस तरह से एप्प्रोच करेंगे तो वो मैं आपको स्टार्टिंग देखेंगे इस चेप्टर से रिलेटेड इसके बाद सेकेंड नंबर का जो लेक्टर होगा मारा इसके अंदर हम पढ़ेंगे यूक्लीड्स यूक्लीड्स डिविजन लेमा इसके अंदर क्या रहेंगे हम यूक्लीड्स डिविजन लेमा के अंदर HCF निकालना सिखेंगे with the help of Euclid Division Lema कोई भी दो numbers का HCF किस तरह से निकालते हैं और ये वाला जो concept है वो आपका complete best होगा exercise 1.1 के उपर तो ये concept अगर आपका clear होता है तो आप exercise 1.1 आसानी से solve कर सकते हो थार्ड जो lecture होगा हमारे पास वो होगा हमारे पास arithmetic arithmetic से related यानि कि हम HCF और LCM दोनों निकालना सिखेंगे with the help of prime factorization method और इस पर बेज़ड होगा हमारे exercise 1.2 फोर्थ नंबर पे अगर हम बात करें इस chapter के अंदर तो वो है revising irrational numbers irrational numbers इसके अंदर हम क्या करेंगे जो हमारे पास irrational number हम पढ़ेंगे introduction वाले पार्ट में तो उनको किस तरह से हम prove कर सकते हैं कि वो irrational number तो ये वाला पार्ट जो है वो आपको मिलेगा exercise 1.3 के अंदर और लास्ट पार्ट है हमारे इस chapter का वो है decimal expansion decimal expansion decimal expansion के अंदर हम क्या करेंगे जो भी decimal numbers होते हैं उनके अंदर बिना calculation के decimal लगाना सिखेंगे और decimal लगा हुआ है तो उसको बताना सिखेंगे कौन सा terminating है कौन सा non-terminating है तो इससे related जो भी applications बनेंगे वो है exercise 1.4 के अंदर तो इस तरह से हमारा chapter 1 real numbers complete होता है इसका एक overview मैंने छोटा सा दिया आपको किस तरह से approach करना है तो बने रहे हैं next lectures के लिए चल्दी से मिलते हैं तब तक के लिए bye